हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से आप अपना हाथों और पैरों का मैनीक्योर Pedicure कैसे घर पे कर सकते हो वो बताऊंगी। तो अगर आपको गंदगी साफ़ करनी है हाथों और पैरों की तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से जितनी भी आपकी गंदगी होगी, डस्ट पार्टिकल होंगे हाथ पैरों में से बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, बिल्कुल गायब हो जाएंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से आपकी फेयर स्किन भी आएगी। अगर आपने इस तरीके से ये ट्राई कर लिया तो, तो मैं आपको लाइव रिजल्ट भी दिखाऊंगी। तो आप एक बार ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। घर ही के सामान से आप अपने हाथों और पैरों को बहुत ही साफ़ कर सकते हो। आज मैं आपको हाथ पैरों को बिल्कुल फेयर कलर कैसे ला सकते हो आप वो बताऊंगी, बिल्कुल गंदगी कैसे हटा सकते हो वो बताऊंगी। तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। अगर आपके नेल्स भी नहीं बढ़ते हैं तब भी मैं आपको बता दूंगी। इस तरीके से आपने ट्राई किया तो आपके नेल्स भी बहुत ही आसान तरीके से बढ़ भी जाएंगे। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले तो मैंने Shampoo ले लिए हैं। Shampoo मैंने क्लिनिक प्लस लिए हैं। आप चाहो तो और कोई भी ब्रांड के ले सकते हो, जो भी आप यूज़ करते हो ना normally day to day life में वो आप ले सकते हो। तो मैं तो यही यूज़ करती हूँ नॉर्मली घर में भी, इसीलिए मैंने ये लिए हैं। तो इस तरीके से आपको इस तरीके से सबसे पहले ये ले लेना है Shampoo. Shampoo अभी मैं अभी मैं इसको फ़र्स्ट टाइम इसको ट्राई कर रही हूँ, इसीलिए एक बार इसको लेंगे। और वैसे मैंने इसको कई बार ट्राई कर लिया, पर आप एक बार ट्राई कर रहे हो तो आपको एक ही Shampoo लेना है। एक मेंबर के लिए ट्राई कर रहे हो तो बना रहे हो तो ये मैंने एक Shampoo ले लिया। साथ साथ में ये ले लिया मैंने नमक। नमक जितनी भी गंदगी होती है ना वो निकालता है। आपने ये देखा होगा कभी भी आपके जो बर्तन भी होते हैं तो उसमें ना थोड़ा सा नमक और विनेगर अगर आप डालते हो ना तो बहुत ही आसान तरीके से जितनी भी गंदगी होती है, कालापन होता है, वो निकल जाता है बर्तनों में। तो मैं आज आपको हाथ पैरों भी कैसे ये कालापन हटा सकते हो आप वो बताऊंगी। तो आप बहुत ही आसान तरीके से आपको इस तरीके से एक चम्मच के लगभग नमक लेना है। Shampoo और नमक ऐसी चीज़ें हैं जो आराम से और आसान तरीके से घर में अवेलेबल हो ही जाती है, मिल ही जाती है। तो आपको एक रुपये का भी खर्चा नहीं करना है। आराम तरीके से, आसान तरीके से घर ही के सामान में आप अपना मैनिक्योर Pedicure करवा सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। तो ये मैंने सबसे पहले आप देख सकते हो एक फुल भगोनी इस तरीके से पतीला मैंने पानी का ले लिया है। तो गैस का फ्लेम करेंगे ऑन और इसको कर लेंगे गुनगुना। जहाँ इसको जितना गुनगुना करना है इसको इतना गुनगुना कर लेना है कि आप इसमें अच्छे तरीके से हाथ और पैरों को डाल सको। और इसका जितनी भी गंदगी होगी ना, अगर आप गर्म पानी में हाथ पैर डालते हो ना, उससे जितना भी डस्ट पार्टिकल होता है ना हाथ पैरों को बिल्कुल गायब हो जाता है, हट जाता है। तो इस तरीके से मैं इस तरीके से चेक भी करते रहूँगी। आपको हाथ डाल कर देखते रहना है। ये अगर नॉर्मल गर्म हो जाए ना गुनगुना तभी आपको करना है। इतना गर्म भी नहीं कर लेना है कि आपका ये हाथ पैर ही जल जाए, और इतना ठंडा भी नहीं करना है कि आपका डस्ट पार्टिकल नहीं निकले हाथ पैरों में से और वो हमारा बिल्कुल नहीं बन पाए। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि इसको गुनगुना कर लेना है बिल्कुल। आपको जिस तरीके से आप गर्म पानी पीते हो ना उस तरीके से आपको कर लेना है। तो ये मैंने इस तरीके से आप देख सकते हो बाउल ले लिया है बड़ा सा, आप इसी में हाथ आ जाएंगे इसी तरीके से और पैरों का भी हो जाएगा Pedicure. तो इस तरीके से इसमें सबसे पहले आपको इस तरीके से पानी डाल लेना है। पानी गर्म था ये देख सकते हो आप। तो मैंने इसको गुनगुना कर लिया था। जहाँ तक आप पीते हो ना गर्म पानी उस तरीके से आपको कर लेना है। तो सबसे पहले तो इस पर नमक डालेंगे। नमक आपको स्प्रिंकल करना है इस तरीके से, चारों साइड में डालना है नमक।
और अब लेंगे Shampoo. तो Shampoo इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से इसको फाड़ लेना है इसके पैकेट को, और अब इसको डाल देंगे Shampoo को। तो एक Shampoo लेना है, ज़्यादा Shampoo नहीं यूज़ करना है। मैं जिस तरीके से आपको बता रही हूँ उस तरीके से आपने ट्राई किया ना तो आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से सबसे पहले इसमें Shampoo डाल देना है। Shampoo डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से दोनों ही चीज़ों को मिक्स करेंगे। अभी मैं आपको बताती हूँ, अगर आपके पास नींबू है, नींबू अगर आपके एलर्जी नहीं करता है पूरी बॉडी में, तब आप नींबू डाल सकते हो। इसमें नींबू से बिल्कुल गंदगी निकलती है हाथ, हाथों की और पैरों की, तो आप नींबू ट्राई कर सकते हो, डाल सकते हो नींबू की एक दो बूंदे। बट अगर आपके पास नींबू नहीं है और आपके एलर्जी होती है, सबसे पहले तो एलर्जी भी होती है, किसी किसी की स्किन बहुत ही सेंसिटिव होती है, तो वो बिल्कुल नींबू ना ही डाले तो अच्छा रहेगा। और किसी किसी का एलर्जी भी करता है तो आप स्किप भी कर सकते हो। अगर आपकी नॉर्मल मेरी तरह स्किन है तो आप डाल सकते हो नींबू, बट इसमें मैंने स्किप किया क्योंकि कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो सबसे पहले तो इस तरीके से मैंने अच्छी तरीके से आप ये देख सकते हो हाथ डाल रखे थे अच्छी तरीके से, हाथों से अच्छी तरीके से इसको मैंने पानी को मिक्स किया है। तो इसके ऊपर झाग बन रहा है इस तरीके से। Shampoo जो मैंने डाला था ना उसके झाग बन रहे हैं, तो झागों का तो कोई काम ही नहीं है, तो इनको हटा लेंगे। तो इस तरीके से जितने भी बबल्स हैं ना इसके ऊपर, उसको मैंने इस तरीके से हटा लिया है चमचे की हेल्प से। तो ये मैंने लिया है रोज़, अभी रोज़ मेरे पास पड़ा हुआ था इसीलिए मैंने इस तरीके से एक रोज़ ले लिया है। पूजा में काम आता है इसीलिए ये रखा हुआ था मेरे पास। अगर आपके पास रोज़ नहीं है तो आप रोज़ वाटर एसेंस भी ले सकते हो, बट इस तरीके से रोज़ लोगे ना तो बहुत ही अच्छा ये काम करेगा। और अभी तो सभी के घर में अवेलेबल भी होगा क्योंकि रोज़ डे पे रोज़ अवेलेबल होते ही हैं घरों में। अगर आप रोज़ डे के थोड़े दिन बाद देख रहे हो वीडियो तो आपके पास होगा गुलाब, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप रोज़ वाटर एसेंस भी ले सकते हो। बट इस तरीके से रोज़ लोगे ना तो बहुत ही अच्छा रहेगा ये। तो इस तरीके से देख सकते हो अच्छी तरीके से आपको थोड़ा सा टुकड़ों में तोड़ के डाल देना है पत्तों को। तो ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है पानी। तो अब इसके अंदर ना हाथों को डाल लेना है अच्छी तरीके से, और मैं आपको गारंटी दे रही हूँ अगर आपने एक बार यूज़ कर लिया ना तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। स्किन बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी। और किसी किसी को लग रहा होगा नमक से ख़राब हो जाती है स्किन, बट नमक से ख़राब नहीं होती है। नमक से गंदगी और डस्ट पार्टिकल निकलते हैं स्किन के, वो भी क्यों मैं आपको बता देती हूँ। नमक मैंने केवल एक चम्मच लिया था। ज़्यादा नमक आप यूज़ करते हो ना तब वो होता है, अगर आप कम क्वांटिटी में, लिमिटेड क्वांटिटी में किसी भी चीज़ का यूज़ करते हो तो वो चीज़ आपको हमेशा फ़ायदा ही देती है। तो इस तरीके से हाथों को अच्छी तरीके से डाल लेना है। हाथों को आपको इस तरीके से इसको इसमें केवल चार से पाँच मिनट तक ही रखना है। इसमें रखने के बाद आपको फिर पानी से वॉश भी कर लेना है, ठंडे और अच्छे पानी से, फ्रेश पानी। तो मैं इस तरीके से आप देख सकते हो अच्छी तरीके से हाथों को मैंने रख लिया। अभी तो मेरे को तीन मिनट हो गए थे, बट आपको इसको चार मिनट से पाँच मिनट तक रख लेना है। और फिर हाथों को इस तरीके से आपको अच्छी तरीके से मसलना भी है, पोंछना भी है। तो ये देख सकते हो अच्छे तरीके से इसको साफ़ करेंगे हाथों को, और बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से जितना भी आपको मैनीक्योर Pedicure करवाना है ना हाथ पैरों का, तो आप बहुत ही कम खर्चे में, खर्चा तो इसमें कुछ हुआ ही नहीं है, बिना खर्चे के आप ज़ीरो रुपये के खर्चे में करवा सकते हो।
तो ये देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से हाथ में बिल्कुल शाइनिंग और चमक आ गई है हाथ, हाथों में भी, और जितना भी इसका डस्ट पार्टिकल था वो बिल्कुल निकल चुका है, रिमूव हो चुका है। तो ये देख सकते हो कितनी अच्छी चमक भी आई है हाथों में। तो ये आप ट्राई कर सकते हो, अगर आप शादियों में पार्टियों में जा रहे हो उससे पहले भी इसको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि कुछ लोगों के ना हाथ बहुत ही ड्राई हो जाते हैं, स्किन तो बहुत ही अच्छी रहती है, बट ये हाथों से आप काम करते हो ना घर का, लेडीज़ का स्पेशली ख़राब हो जाता है हाथ। और इसको ना गर्ल्स भी ट्राई कर सकते हैं और बॉयज़ भी ट्राई कर सकते हैं आराम से। तो आपको ना इसको लगाने के बाद वैसलीन लगा लेनी, वैसलीन लगा लेनी आपको। वैसलीन अगर आप नहीं लगाते हो, आपको अच्छी नहीं लगती है, स्किन पे सूट नहीं करती है, तो आप जो भी मॉइस्चराइज़र लगाते हो ना अपने बॉडी पे वो लगा सकते हो। इसके बाद पहले आपको हाथों को सुखा लेना है। तो ये देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से नेल्स भी दिख रहे हैं। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले तो हाथों का कर लेना है मैनीक्योर Pedicure, और फिर हम पैरों का मैं, मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये दोबारा आप देख सकते हो वही पानी है ये, तो इसको ना आपको गर्म ही रहने देना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। तो गुनगुना ही पानी है। तो अब इसमें मैं आपको पैरों को भी डाल के दिखाऊंगी किस तरीके से आपको डालना है। तो मैंने पैरों को इस तरीके से रख लिया और आपको इसको अच्छे तरीके से रफ भी करते रहना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से घर में। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।